आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड नाउ.
हेलो दोस्तों, हमें प्रश्न में दिया गया है कि 44 सेंटीमीटर और 24 सेंटीमीटर के कागज़ को इस प्रकार मोड़ा जाता है कि इससे 24 सेंटीमीटर ऊंचाई का बेलन बन जाता है। तो बेलन के आधार का व्यास ज्ञात कीजिए। तो चलिए देखिए, हमें मान लीजिए एक कागज़ दिया गया है है ना? कागज़ दिया गया है जिसकी मतलब हाँ इस प्रकार कागज़ दिया गया है, समझ लीजिए, ठीक है? जिसकी लंबाई हमें पता है, लंबाई है चवालीस और ऊंचाई है, या आप चौड़ाई बोल सकते हैं चौबीस सेंटीमीटर। तो इस प्रकार है चवालीस सेंटीमीटर और ये है कितना? ये है चौबीस सेंटीमीटर, ठीक है। अब हम करते क्या है, इस इस कागज़ को ऐसे फोल्ड कर देते हैं, मान लीजिए, है ना, मोड़ लेते हैं, ठीक है। एक एक सिरे से पकड़ के इस वाले सिरे से मान लीजिए पकड़िए और इसे मोड़ते हैं, तो हम क्या करते हैं, एक बेलन प्राप्त हो सकता है हमें, है ना। तो जो बेलन बनता है उसकी ऊंचाई कितनी हो जाती है, चौबीस सेंटीमीटर, ठीक है। और देखिए चूंकि हमने इस कागज़ को मोड़ा है तो ये जो लंबाई है हमारी, है ना, ये जो हमारी लंबाई है इस कागज़ की, ये क्या बन जाएगी, ये जो हमारा बेलन बनेगा उसके आधार की परिधि के रूप में बदल जाएगा, है ना। इसी को फोल्ड कर रहे हैं ना, इसी को गोल घुमा रहे हैं, तो ये हमारी परिधि बन जाएगी इसकी बेलन के आधार की। तो हमें क्या मिलता है यहाँ से देखिए, मान लीजिए मान लीजिए कि हमारा जो बेलन है इसकी त्रिज्या आर है, ठीक है। तो ये जो इसकी परिधि होगी आधार की टू पाई आर, ये कितनी हो जाएगी, चवालीस, ठीक है, चवालीस। तो यहाँ से हम त्रिज्या ज्ञात कर सकते हैं, आर क्या हो जाएगा, चवालीस बटे दो पाई, या फिर बोल सकते हैं आर बराबर चवालीस बटे ये हो जाएगा बाईस बटे सात, ठीक है। तो बाईस दूनी और ये दो दो कट गया, तो हमारी त्रिज्या कितनी आ गई, त्रिज्या आ गई सात सेंटीमीटर। अब देखिए आगे क्या पूछा गया है हमें, हमें इसकी त्रिज्या पता चल गई। अब बेलन के आधार का व्यास ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो हमें त्रिज्या पता चल गई, तो व्यास क्या होगा, त्रिज्या आ चुकी है हमारे पास सात सेंटीमीटर, त्रिज्या आर बराबर सात सेंटीमीटर। तो व्यास क्या होता है, व्यास होता है त्रिज्या का दो गुना, दो आर, तो ये दो गुणित सात बराबर चौदह सेंटीमीटर। उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ आ गया होगा दोस्तों, यही हमारा उत्तर है। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।